बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय, एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 11 फरवरी 2022, माघ शुक्ल दशमी पर चंद्रमा वृष राशि और मृगशिरा नक्षत्र में मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहु काल रहेगा सुबह ग्यारह बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर बारह छत्तीस तक। रवि योग रहेगा सुबह सात बजकर तीन मिनट से लेकर अगले दिन सुबह छह अड़तीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को एक बयालीस से लेकर शाम तीन बजकर बाईस मिनट तक। विशेष क्या है, मानस योग है, बड़ा खास योग मानस योग, और इस मानस योग में माया लक्ष्मी की पूजा की जाएगी। देखिए लक्ष्मी के बहुत सारे प्रकार हैं, उसमें से माया लक्ष्मी की पूजा की जाएगी और हमारा जो विशेष उपाय है वो माया लक्ष्मी से ही जुड़ा हुआ है। आर्थिक हानि से कैसे मुक्ति मिलेगी आपको, ये विशेष उपाय मैं आपको बताएंगे। उसके लिए राशिफल को आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में तरक्की के योग हैं, शिक्षक छात्रों को सहयोग देंगे, परिवार में आनंद रहेगा, जीवन साथी से मन की बातें साझा करेंगे। उपाय ये करें कि पानी में शक्कर मिलाकर तुलसी पर चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। आर्थिक लाभ मिलेगा, कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, नौकरी लगने के योग हैं बेरोजगारों के, माता पिता से आर्थिक सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार थोड़ी सी खीर खाएं, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, सफलता के लिए मेहनत करेंगे, पारिवारिक ज़रूरतें पूरी करने में हाथ थोड़ा तंग रहेगा, दोस्तों से मदद मिलेगी, दाम्पत्य में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को चावल दान करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। चौथी राशि कर्क यानी कैंसर की बात करेंगे। मन में चिंता रहेगी, कामकाज में विस्तार के नए तरीके सूझेंगे, किसी करीबी से कारोबार को लेकर राय मशवरा करेंगे, छात्रों को भविष्य की चिंता सताएगी। पूजा घर में शुद्ध घी का दीपक करें, उपाय है आपके लिए, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। रोजगार में तरक्की मिलेगी, कारोबारी सफलता मिलेगी, विदेश में पढ़ रहे छात्र सफल रहेंगे, कार्य सफल होंगे, दाम्पत्य में प्रेम बढ़ेगा, प्रेमी से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि घर की दक्षिण पूर्व दिशा में दीपक करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद।
छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति कुछ सुधरेगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, छात्रों का प्रदर्शन ठीक रहेगा, मित्रों के साथ में पार्टी करेंगे, जीवन साथी कामकाज में सहयोग देगा। उपाय ये करें कि किसी भी जरूरतमंद को आटा दान करें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, खान पान पर पूरा ध्यान दें, साझेदार पर नजर बनाए रखें, कारोबार में दिक्कतें आएंगी, जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखें। उपाय ये करें कि इस इत्र का इस्तेमाल करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। खास लोगों से मुलाकात होगी, तरक्की के मौके मिलेंगे, जीवन साथी से भरपूर प्यार मिलेगा, बच्चों से प्यार मिलेगा, माता पिता से आशीर्वाद मिलेगा। उपाय ये करें, धर्मस्थल में कर्पूर दान करें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। नवी राशि धनु यानी सजिटेरियस की बात करेंगे। व्यवहार ठीक रखें, कामकाज को लेकर मायूस रहेंगे, कामकाज का दबाव बना रहेगा, ज़्यादा व्यस्तता रहेगी, परिवार के लिए समय निकालना कठिन होगा। उपाय ये करें कि तुलसी पर चंदन से धूप करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। मन में नई ताजगी आएगी, कामकाज में सहयोगियों की मदद मिलेगी, कारोबारी यात्रा की संभावना है, जीवन साथी व बच्चों के साथ में बाहर घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा में गुलाबी फूल चढ़ाएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सारे काम पूरे होंगे, जीवन शैली में सकारात्मकता के लिए बदलाव लाएंगे, लिए हुए फैसले तरक्की में अहम भूमिका अदा करेंगे, बकाया पैसा वापस मिलेगा। उपाय ये करें कि पूजा घर में गुलाब की अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। सेहत बेहतर बनेगी, तरक्की के मौके मिलेंगे, दफ्तर में काम जल्दी निपटाएंगे, रिश्तों को संभालने का प्रयास करेंगे, छात्रों को नया कुछ करने का मौका मिलेगा। उपाय ये करें कि किसी पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों अब समय आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आपको आर्थिक हानि से मुक्ति दिलाएगा। देखिए मानस योग बन रहा है और इसमें विशेष माया लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। माया लक्ष्मी एक विशेष तरह की लक्ष्मी है। तो क्या करें आप, देवी महालक्ष्मी की पूजा करें और महालक्ष्मी पर चावल चढ़ाइए और चढ़े हुए जो चावल हैं ये पक्षियों को डाल दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, ओम माया लक्ष्मय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, आर्थिक हानि से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak. इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।